नमस्कार, सुलगता सवाल देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ दिव्या सिंह। AaMaadmiParty के बड़े नेता तिहाड़ जेल में बंद हैं, लेकिन उनकी ड्रामेबाजी कम नहीं हो रही है। कभी कोर्ट में ड्रामा करते हैं तो कभी जेल में बैठे-बैठे दिल्ली की जनता को बेवकूफ बनाने की भरपूर कोशिश करते रहते हैं। देश में कट्टर ईमानदारी का दावा करने वाली पार्टी के सभी बड़े नेता भ्रष्टाचार के मामले में फंस चुके हैं। एक एक कर इनकी सच्चाई जनता के सामने आ रही है, लेकिन लोगों का मानना है कि पार्टी के अंदर एक से बढ़कर एक ड्रामेबाज लोग बैठे हुए हैं। तिहाड़ जेल जाकर सीएम केजरीवाल ने चिट्ठी लिखनी शुरू की और जनता को इमोशनल ट्रैप में फंसाने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन अब केजरीवाल के बाद आपके एक और बड़े नेता सीएम के नक्शे कदम पर ही चलते नजर आ रहे हैं और जेल से दिल्ली की जनता को चिट्ठी भेजी है। आपके इस ड्रामेबाजी पर तमाम तरह के सवाल सुलग रहे हैं। क्यों ड्रामा कर रहे AaMaadmiParty के नेता? केजरीवाल के राह पर क्यों चले सिसोदिया? Manish Sisodia ने जेल से क्यों लिखी चिट्ठी? इससे पहले क्यों नहीं आई जनता की याद? इन सवालों ने सियासी पारा हाई कर दिया है और AaMaadmiParty के ड्रामे से पर्दा उठा दिया है। तिहाड़ जाने के बाद चिट्ठी लिखने की शुरुआत केजरीवाल ने की। संदेश भेजने के बाद पत्नी को सीएम की कुर्सी पर बैठाकर वीडियो जारी करवाया। दिल्ली की जनता से सहानुभूति पाने के लिए अलग-अलग पैतरे आजमाए जा रहे हैं। स्टोरी में आगे बताएंगे क्या जेल से बाहर आने के बाद Sanjay Singh से संभलेगी पार्टी। लेकिन सबसे पहले बात सिसोदिया के जेल वाली चिट्ठी की। दरअसल दिल्ली के पूर्व उप मुख्यमंत्री Manish Sisodia को साल 2023 में दिल्ली आबकारी नीति में कथित घोटाले के तहत पूछताछ के बाद गिरफ्तार कर लिया गया, जिसके बाद वो फिलहाल तिहाड़ जेल में बंद है। इसी बीच Manish Sisodia ने जेल से चिट्ठी लिखी। सिसोदिया ने चिट्ठी में रिहाई की उम्मीद के साथ लिखा कि जल्द ही बाहर मिलेंगे। सिसोदिया दिल्ली के शिक्षा मंत्री रहे हैं। उन्होंने उसी तरफ इशारा करते हुए लिखा कि शिक्षा क्रांति जिंदाबाद और कहा लव you all. हालांकि बीजेपी नेता मनजिंदर सिंह सिरसा ने Manish Sisodia पर तीखा तंज कसते हुए कहा कि बाहर आने के सपने छोड़ दीजिए। मनजिंदर सिंह ने कहा कि Manish Sisodia जी ने जेल से चिट्ठी लिखी है। मैं Manish Sisodia जी को बताना चाहता हूं कि आपको लोगों ने शिक्षा मंत्री बनाया था, पर आप शराब मंत्री बनना चाहते थे। बता दें कि अपने विधानसभा के लोगों को Manish Sisodia ने चिट्ठी लिखी और कहा कि पिछले एक साल में मुझे सबकी याद आई। उन्होंने अपने विधानसभा के लोगों को पिछले एक साल में उनके बिना काम करने की सराहना करते हुए कहा कि सबसे बहुत ईमानदारी से मिलकर काम किया है। पूर्व शिक्षा मंत्री ने कहा कि जैसे आजादी के समय सबने लड़ाई लड़ी, वैसे ही हम अच्छी शिक्षा और स्कूल के लिए लड़ रहे हैं।
अंग्रेजों की तानाशाही के बाद भी आजादी का सपना सच हुआ। वैसे ही एक दिन हर बच्चे को सही और अच्छी शिक्षा मिलेगी। Manish Sisodia ने कहा कि अंग्रेजों को भी अपनी सत्ता का बहुत घमंड था। अंग्रेज भी झूठे आरोप लगाकर लोगों को जेल में बंद करते थे। अंग्रेजों ने कई सालों तक गांधी को जेल में रखा। अंग्रेजों ने नेल्सन मंडेला को भी जेल में डाला। Manish Sisodia ने कहा कि ये लोग मेरी प्रेरणा है और आप सब मेरी ताकत। उन्होंने कहा कि विकसित देश होने के लिए अच्छी शिक्षा, स्कूल का होना बहुत जरूरी है। Manish Sisodia ने मुख्यमंत्री केजरीवाल की तारीफ करते हुए कहा कि मुझे खुशी है अरविंद केजरीवाल जी के नेतृत्व में दिल्ली में शिक्षा क्रांति आई। वहीं उन्होंने कहा कि दिल्ली के बाद अब पंजाब शिक्षा क्रांति की खबर पढ़कर सुकून मिलता है। अपने विधानसभा लोगों को संबोधित करते हुए सिसोदिया ने कहा कि जेल में रहकर मेरा प्यार आप लोगों के लिए और बढ़ा। उन्होंने पार्टी नेताओं का शुक्रिया करते हुए कहा कि मेरी पत्नी का आप लोगों ने बहुत ध्यान रखा। सिसोदिया ने अपनी पत्नी को संबोधित करते हुए कहा कि सीमा आपकी सबकी बात करते हुए भाविक हो जाती है, आप सब अपना ख्याल रखिए। वहीं बीजेपी नेता मजिंदर सिंह ने Manish Sisodia पर हमला करते हुए कहा कि Manish Sisodia जी ने जेल से चिट्ठी लिखी है। मैं Manish Sisodia जी को बताना चाहता हूं कि आपको लोगों ने शिक्षा मंत्री बनाया था, पर आप शराब मंत्री बनना चाहते थे। मजिंदर सिंह ने कहा कि किताब की जगह आपने बच्चों के हाथ में शराब की बोतल दे दी, इसी कारण से आप जेल में हैं और आप बाहर आने के और दोबारा मंत्री बनने के सपने छोड़ दीजिए। अब आपको सजा होगी, आपकी पापों का हिसाब जेल में ही होगा। तो शराब घोटाले के आरोप में जेल में बंद दिल्ली के पूर्व डिप्टी सीएम Manish Sisodia ने अपने विधानसभा क्षेत्र पटपड़गंज के लोगों के नाम चिट्ठी लिखी। Manish Sisodia ने लिखा कि जल्द ही बाहर मिलेंगे। उन्होंने कहा कि पिछले एक साल में मुझे सबकी याद आई, हम सबने बहुत ईमानदारी से मिलकर काम किया। वहीं AaamAadmiParty के राज्यसभा सांसद Sanjay Singh जमानत पर बाहर हैं और बाहर आते ही गरजना शुरू कर दिया है। Sanjay Singh ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दिल्ली शराब घोटाले को लेकर कई सारे बातें मीडिया के सामने रखा। Sanjay Singh ने कहा कि AaamAadmiParty के नेताओं को चुन-चुन कर फंसाया जा रहा है। दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल भी इस साजिश के शिकार हुए हैं और वह इस्तीफा नहीं देंगे। Sanjay Singh अपने पुराने अंदाज में दिखे और कई सारे मुद्दों पर बातें रखी। बता दें कि आपके बड़े नेताओं में Sanjay Singh की एकमात्र ऐसे नेता हैं जो तिहाड़ जेल से हाल फिलहाल में जमानत पर बाहर आए हैं, वो भी सशर्त जमानत पर। दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल, Manish Sisodia और सत्येंद्र जैन अभी भी तिहाड़ जेल में बंद हैं। Sanjay Singh के बाहर आते ही AaamAadmiParty में उत्साह का संचार हो गया है। पार्टी नेता पहले से ज्यादा आक्रामक हो गए हैं। दिल्ली की राजनीति को समझने वाले भी मानते हैं कि पार्टी को लोकसभा चुनाव के दौरान एक बड़ा चेहरा बन गया, जो कार्यकर्ताओं में उत्साह का संचार करने का मद रखता है। साथ ही संजय सिंह स्टार प्रचारक के साथ साथ इंडी गठबंधन के नेताओं के साथ बेहतर संवाद भी स्थापित कर सकते हैं। पार्टी सूत्रों की माने तो आने वाले दिनों में राजनीतिक फैसलों में संजय सिंह की भूमिका अहम होने वाली है। राज्यसभा सांसद संदीप पाठक, पंजाब के सीएम भगवंत मान और संजय सिंह मिलकर कई बड़े फैसले ले सकते हैं। बता दें कि संजय सिंह छह महीने के बाद जेल से बाहर आए। ऐसे में वह दिल्ली शराब घोटाले से जुड़े मनी लॉन्ड्रिंग केस में कई सारी जानकारी और जमानत मिलने का आधार बताकर जनता के बीच जाएंगे। इसके साथ ही संजय सिंह सहयोगी दलों के साथ सामंजस्य बैठाने में भी महत्वपूर्ण भूमिका अदा कर सकते हैं। दिल्ली की राजनीति को समझने वाले बताते हैं कि देखिए, इसमें दो राय नहीं है कि संजय सिंह के जेल से बाहर आने के बाद पार्टी कार्यकर्ताओं में उत्साह का संचार शुरू हुआ है। हाल के दिनों में अरविंद केजरीवाल, Manish Sisodia और सत्येंद्र जैन की गैर मौजूदगी में पार्टी बहुत ज्यादा कमजोर दिखने लगी है। हालांकि सौरभ भारद्वाज, सोमनाथ भारती, आतिशी और गोपाल राय जैसे नेता और मंत्री एक्टिव थे, लेकिन वो इतना असरदार साबित नहीं हो रहा था जितना अब होगा। बीजेपी से सड़क पर टक्कर लेने के लिए पार्टी को एक बड़ा चेहरा चाहिए था, वह संजय सिंह के रूप में मिल गया है। देखिएगा आने वाले दिनों में दोनों तरफ से आरोप प्रत्यारोप का दौर शुरू होगा। संजय सिंह की रिहाई के बाद पार्टी कार्यकर्ताओं में उत्साह का संचार तो हुआ है, साथ में ताकत भी मिली है। संजय सिंह एक अच्छा राजनीतिज्ञ होने के साथ साथ कुशल रणनीतिकार भी है। इसके साथ ही उनको भीड़ को आकर्षित और उनको वोट में तब्दील करने की कला भी आती है। संजय सिंह की संगठन में अच्छी पकड़ है। संजय सिंह को पता है कि संकट के समय में पार्टी के वॉलंटियर्स को कैसे एकजुट करके रखना चाहिए। साथ ही उनका दिमाग जानता है कि जनता का अभी मूड क्या है, यानी कि जनता का मूड भांप सकते हैं। संजय सिंह की रिहाई के बाद पंजाब के मुख्यमंत्री भगवंत मान पर जिम्मेदारी का बोझ घट जाएगा। संजय सिंह के बाहर आने के बाद आने वाले दिनों में पार्टी में कई और बड़े बदलाव देखने को मिल सकते हैं। पार्टी नेताओं की माने तो कई महिला विधायकों और नेताओं को पार्टी में अहम जिम्मेदारी दी जा सकती है। इसमें दिल्ली महिला आयोग के अध्यक्ष पद भी शामिल है, जिस पर एक बड़े चेहरे की लाने की बात शुरू हो रही है। इन सब के बीच गौर करने वाली बात यह है कि आप नेता संजय सिंह को सशर्त जमानत मिली है, लेकिन तिहाड़ से बाहर आने के बाद संजय सिंह जोश में ये सब भूलते जा रहे हैं, जिसके बाद जानकारों का मानना है कि उनकी मुश्किलें फिर से बढ़ सकती हैं। अभी जरूरत है संजय सिंह को फूंक फूंक कर कदम रखने की, लेकिन वो मानने को तैयार नहीं। दूसरी तरफ सिसोदिया की चिट्ठी को लेकर कई तरह के सवाल उठ रहे हैं। क्या ये चिट्ठी असली है या नकली? अगर असली भी है तो क्या इससे पहले सिसोदिया को दिल्ली की जनता की याद नहीं आई? ऐसे में लोगों का मानना है कि Aam Aadmi Party एक ड्रामेबाज पार्टी बनती जा रही है। किसी भी तरह दिल्ली की जनता को बेवकूफ बनाने की कोशिश हो रही है, लेकिन इस बार ऐसा नहीं होने दिया जाएगा। सुलगता सवाल में आज के लिए इतना ही। किसी और मुद्दे के साथ फिर से पेश होंगे, तब तक के लिए आप देखते रहिए capital TV. नमस्कार।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आप तक हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन पहुंचती रहे। आप अपना सुझाव हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। हमारे साथ जुड़ने के लिए शुक्रिया।